हेलो नमस्कार दोस्तों, वापस एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। और आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, बहुत कुछ क्लियर होने वाला है, बहुत बड़े राज से पर्दा उठने वाला है। जी हाँ, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश gram panchayat chunav 2026 के बारे में। जी हाँ, आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश में अभी जो पिछला पंचायत चुनाव हुआ था, ग्राम पंचायत चुनाव, वो 2021 में हुआ था। तो ऐसे में अगर हम लोग बात करें अगले ग्राम पंचायत चुनाव की, तो वो 2026 में होने की संभावना है। तो उसका हम लोग यहाँ पे इस वीडियो के अंदर पूरा मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से चुनाव होगा, कितने चरण में होगा, कौन से ज़िले किस चरण में आने वाले हैं, मतगणना कब होगी, कब नए प्रधान बनेंगे और इनका कार्यकाल अभी कितने दिन का बचा हुआ है, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, अच्छे तरीके से देखिएगा और साथ ही साथ इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे पंचायत चुनाव से संबंधित सारी जानकारी आपको मिलती रहती है। साथ ही साथ जो भी सरकारी योजना होती है केंद्र सरकार की, राज्य सरकार की, वो सब अपडेट मैं यहाँ पे देता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको पता होगा अभी जो बड़े चुनाव थे उत्तर प्रदेश के अंदर वो ख़त्म हो चुके हैं। जैसे विधानसभा का चुनाव था वो भी ख़त्म हो चुका है। और साथ ही साथ अगर हम लोग बात करें यहाँ पे लोकसभा चुनाव का, तो लोकसभा चुनाव भी हो ही चुका है। तो ऐसे में जो सबसे बड़ा चुनाव अभी उत्तर प्रदेश में बचा हुआ है वो है ग्राम पंचायत चुनाव। और जब ग्राम पंचायत चुनाव होता है तो उत्तर प्रदेश के अंदर टोटल सत्तावन हज़ार नौ सौ छब्बीस पंचायतें हैं, यानी कि सत्तावन हज़ार नौ सौ छब्बीस पंचायतें हैं। तो सत्तावन हज़ार नौ सौ छब्बीस प्रधानों की किस्मत इस पर टिकी हुई है। तो ऐसे में अगर ग्राम पंचायत चुनाव होता है तो सत्तावन हज़ार नौ सौ छब्बीस प्रधान चुने जाएंगे और वो लोग फिर से अपना कार्यभार संभालेंगे। तो ये जो चुनाव है ये छोटा मोटा चुनाव नहीं है, एक बहुत बड़े लेवल का चुनाव है और इसको कराने के लिए सरकार पूरी तरीके से कमर कस के अब धीरे धीरे तैयार हो रही है। जो चीज़ें थीं, जो चीज़ें अभी फंसी हुई थी, वो धीरे धीरे सब कुछ क्लियर हो रहा है। इसके बारे में बहुत सारी अफवाहें भी उड़ रही हैं, लेकिन अफवाह को ध्यान में ना रखते हुए हम लोग जो सही बात है उसके बारे में बात करेंगे। तो अगर आप भी एक तरीके से उम्मीदवार हैं और आप बहुत दिन से इंतज़ार कर रहे हैं कि किस तरीके से पंचायत चुनाव का डेट आएगा, किस तरीके से हमें तैयारी करनी चाहिए, लड़ना चाहिए, तो मिला जुला करके अब आपका ये जो समस्या है, एक तरीके से ये जो कन्फ्यूजन है वो ख़त्म होने वाला है। और बात करें अगर पंचायत चुनाव की, तो अभी ऐसा कोई क्लियर डेट नहीं आया, ऑफिशियल डेट नहीं आया हुआ है, लेकिन एक लेकिन कहीं कहीं भी ये सुनाई दे रहा है कि ये जो पंचायत चुनाव है वो कुछ इस तरीके से होने वाले हैं। तो जो पंचायत चुनाव वो माना ये जा रहा है कि अप्रैल महीने के अंदर होगा 2026 के अंदर, क्योंकि पिछला जो पंचायत चुनाव था वो भी अप्रैल में ही हुआ था। तो इस हिसाब से अगर पाँच साल बाद ठीक चुनाव होता है तो अप्रैल महीने के अंदर होगा। तो अप्रैल महीने में चुनाव होगा और पहले स्टार्टिंग से एक अप्रैल से लेकर के इकतीस अप्रैल के बीच में ये चुनाव प्रक्रिया पूरी तरीके से संपन्न करा ली जाएगी। जहाँ पे भी चुनाव बाकी है सब जगह चुनाव करा लिया जाएगा और फिर मई में मतगणना होगा और मई में जो नए ग्राम प्रधान है उनको शपथ दिलाया जाएगा। तो ऐसे में अगर हम एक तरीके से बात करें पंचायत चुनाव का जो सटीक डेट है वो अप्रैल 2026 जा रहा है, ठीक है। और अगर आप एक तरीके से देखेंगे अनुमानित जो चुनाव है वो चार चरण में होने की संभावना है, क्योंकि उत्तर प्रदेश एक काफ़ी बड़ा राज्य है और टोटल छप्पन सत्तावन हज़ार पंचायतें हैं और एक एक पंचायत के अंदर दो दो तीन तीन हज़ार चार चार पाँच पाँच हज़ार वोटर हैं। तो ऐसे में बहुत बड़ी जनसंख्या हो जाती है और इतनी बड़ी जनसंख्या के अंदर इतने ज़्यादा पोलिंग बूथ बनाना, और एक ही दिन में चुनाव कराना ऐसा संभव नहीं है, बहुत ज़्यादा संसाधन लगने वाले हैं, इसलिए चुनाव को चार चरणों में बांटा गया है और चार चारों चरण में अलग अलग ज़िले आने वाले हैं। तो सब मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से ज़िले किस चरण में आने वाले हैं, साथ ही साथ किस चरण में आ, कौन सा चुनाव है। तो ऐसे में जो संभावना है वो है, अगर हम बात करें यूपी में जो ग्राम पंचायत चुनाव होगा उसके पहले चरण की, तो यूपी में जो पहला चरण है वो उसका जो नामांकन होगा था, यानी कि पर्चा दाखिला, जितने उम्मीदवार हैं सब लोग अपना अपना वहाँ पे पर्चा दाखिला करेंगे, तो उसका जो नामांकन एक तरीके से होगा वो तीन से चार अप्रैल को होने की संभावना है। और तीन से चार अप्रैल को अगर नामांकन होता है तो ठीक आठ से दस दिन बाद यानी कि पंद्रह अप्रैल को पहले चरण की जो चुनाव है वो संपन्न होने की संभावना बताई जा रही है। अब यहीं पे हम लोग बात करें दूसरे चरण की, तो दूसरे चरण में जो नामांकन है वो सात से आठ अप्रैल में होगा और मतदान यहाँ पे उन्नीस अप्रैल में होने की संभावना है। तीसरे चरण की अगर बात करें तो नामांकन तेरह से पंद्रह अप्रैल को होने की संभावना है और मतदान छब्बीस अप्रैल को होगा। तो तीन चरण इस तरीके से खत्म होते हैं। चौथा चरण जो है वो उसमें नामांकन सत्रह से अठारह अप्रैल होगा और ठीक उसके आठ से दस दिन बाद, ग्यारह दिन बाद उनतीस अप्रैल को इसका मतदान हो जाएगा। तो एक तरीके से यूपी में जो ग्राम पंचायत चुनाव है वो चार चरण में पूरी तरीके से हो रहे हैं और इसका यह डेट है, ठीक है। और अगर बात करें हम लोग एक तरीके से मतगणना का, तो मतगणना दो मई के आसपास में हो जाएगा, दो मई दो हज़ार छब्बीस के आसपास में। अब यहाँ पे बात करते हैं अगर पहले चरण में चुनाव होता है तो पहले चरण में कौन कौन से ज़िलों को लिया जाएगा, तो वो ज़िले हैं, पहले चरण में जो ज़िला है वो गाज़ियाबाद, सहारनपुर, रामपुर, बरेली, हाथरस, आगरा, कानपुर नगर, प्रयागराज, महोबा, रायबरेली, झांसी, अयोध्या, हरदोई, श्रावस्ती, गोरखपुर, जौनपुर, भदोही और संत कबीरनगर। ये पहले चरण में होने वाले हैं और पहले चरण में इन सब ज़िलों का चुनाव एक तरीके से हो जाएगा। तो और आपको ये भी कमेंट करके बताना कि आपका कौन सा ज़िला है और किस चरण में आपका चुनाव हो रहा है आपके यहाँ। दूसरे चरण की बात करें तो दूसरे चरण में जो ज़िले आते हैं वो है मुजफ्फरनगर, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, बिजनौर, अमरोहा, मैनपुरी, बदायूं, एटा, कन्नौज, इटावा, चित्रकूट, लखनऊ, ललितपुर, प्रतापगढ़, लखीमपुर खीरी, सुल्तानपुर, गोंडा, महाराजगंज, वाराणसी और आजमगढ़। ये दूसरे चरण में जो चुनाव होने वाले हैं उसका उनके ज़िले हैं। तीसरे चरण की अगर हम लोग बात करें तो तीसरे चरण में शामली, मेरठ, पीलीभीत, कासगंज, औरैया, फिरोजाबाद, मुरादाबाद, जालौन, हमीरपुर, फतेहपुर, कानपुर देहात, उन्नाव, अमेठी, बलिया, देवरिया, सिद्धार्थनगर, मिर्जापुर, बाराबंकी और बलरामपुर, चंदौली। और ये जितने ज़िले हैं ये तीसरे चरण में आने वाले हैं। तीसरे चरण में इनका इनके यहाँ चुनाव होगा। चौथा चरण में जो जिला बच रहा है वो है बुलंदशहर, हापुड़, संभल, अलीगढ़, शाहजहाँपुर, मथुरा, फर्रुखाबाद, बांदा, कौशाम्बी, अम्बेडकर नगर, सीतापुर, गाजीपुर, बहराइच, कुशीनगर, बस्ती, मऊ और सोनभद्र। ये जो ज़िले हैं इनमें चौथे चरण में चुनाव होगा। तो ऐसे में चुनाव पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। एक महीने के अंदर चार चरण में चुनाव की संभावना है और अप्रैल महीने में स्टार्टिंग है, एक से दो अप्रैल से ही स्टार्ट हो जा रहा है चुनाव यहाँ पे। और जो मतगणना का एक तरीके से जो दिनांक है वो दो अप्रैल सॉरी दो मई दो हज़ार छब्बीस है, यानी कि जैसे ही चुनाव खत्म होता है चारों चरण का तो अगले महीने में वोटों की गिनती हो जाएगी और फिर चुनाव संपन्न करा लिया जाएगा। जो नए प्रधान बनते हैं, जो उम्मीदवार जीतते हैं, तो फिर उनको प्रधान का एक तरीके से शपथ दिलाया जाएगा, फिर वो अपना कार्यभार शुरू कर देंगे।
तो दोस्तों जो panchayat chunav 2026 से कुछ इस तरीके से होगा। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कुछ ज़रूरी अपडेट। अगर आप भी एक तरीके से panchayat chunav की तैयारी कर रहे हैं, चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं है। टोटल आपके पास लगभग लगभग एक साल का समय बचा हुआ है और एक साल का समय कोई बहुत ज़्यादा समय नहीं होता है। अगर आप देखेंगे अपनी ग्राम सभा में अगर आपको एक तरीके से पहचान बनानी है, उम्मीदवार बनना है, तो आपको एक साल का समय लग जाएगा उसी में। तो अगर आप एक तरीके से पंचायत चुनाव लड़ना चाहते हैं तो आपको आज से तैयारी अपनी शुरू कर देनी चाहिए। बैनर, पोस्टर, होर्डिंग ये सब आप लगवाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि दीपावली का समय आ रहा है, दशहरा का समय आ रहा है। तो ऐसे में आप देखेंगे पोस्टर लगाए जाते हैं जगह जगह पे, तो आप भी पोस्टर लगवाना शुरू कर दीजिए अगर आप भी एक तरीके से पंचायत चुनाव में लड़ना चाहते हैं, ठीक है। बाकी और भी चीज़ें हैं, आप लोगों के बीच में जाके के बैठिए, लोगों से बातचीत करिए और सबको एक तरीके से सूचित करिए कि हाँ अगली जो पंचवर्षीय है उसमें मैं एक उम्मीदवार का एक तरीके से दावेदार हूँ, उम्मीदवार हूँ, प्रत्याशी हूँ। साथ ही साथ दोस्तों वोटर लिस्ट में काम स्टार्ट होने वाला है, तो आपको क्या करना है, पुरानी वोटर लिस्ट लेनी है 2021 वाली, और उसमें आपको देखना है कितने लोग, कितने वोटर हैं आपके ग्राम सभा के अंदर, और ये भी देखना है कि अभी ग्राम सभा में कितने वोटर मिला जुला करके, जैसे जो बुजुर्ग थे वो उनकी मृत्यु हो चुकी है, और पाँच साल में जो वोट बढ़े हुए हैं, यानी कि हर ग्राम सभा के अंदर पाँच साल में बच्चे बड़े हो रहे हैं, तो जिनका उम्र अठारह साल हो जा रहा है उनको एक तरीके से उनका नाम वोटर लिस्ट में डलवाना है, ताकि आपके जो एक तरीके से वोटर हैं वो बढ़ें। अगर आप इन सब कामों को दौड़ भाग करके करवाएंगे, खुद से करेंगे, तो एक तरीके से जनता में आपका एक अच्छा इमेज बनेगा और आप काफ़ी अच्छे तरीके से जीत सकते हैं। तो ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं, बाकी और भी मैं आपको जानकारियाँ देता रहूँगा, अपडेट देता रहूँगा। बाकी और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप एक तरीके से पंचायत चुनाव लड़ने की सोच रहे हैं तो आपको ये जानना चाहिए कि इस समय ग्राम पंचायत में कौन सा काम हुआ है, कौन सा काम चल रहा है, टोटल पाँच साल में कितना पैसा खर्च हुआ, क्या विकास सही तरीके से हुआ कि नहीं हुआ है, कहाँ पे नालियाँ बननी चाहिए थी नाली नहीं बना, कहाँ पे खड़ंजा बनना चाहिए था खड़ंजा नहीं बना, ताकि आप अपने आने वाले समय में इस चीज़ को ध्यान में रख के काम करें। तो और ऐसा भी होता है किसी किसी ग्राम सभा के अंदर कि जो ग्राम प्रधान होते हैं वर्तमान के, वो बहुत सारा पैसा निकाल लेते हैं काम पे, लेकिन ज़मीनी स्तर पे वो काम नहीं हुआ होता है, कागजी स्तर पे बहुत सारा पैसा निकाल लेते हैं। तो अगर आप इन सब चीज़ों की जानकारी आपके पास आ जाती है, आप उसको अगर उसको एक पेज में निकाल करके लोगों के बीच अगर आप जाएंगे, दिखाएंगे, तो लोग बहुत ज़्यादा जागरूक होंगे और आप पे विश्वास करेंगे, ठीक है। साथ ही साथ उस प्रधान के खिलाफ एक तरीके से वो एक्शन भी लेंगे। तो ऐसे में आप ग्राम सभा में जो काम हो रहा है उसकी जानकारी आपको एक तरीके से जानना चाहिए। तो उसको जानने के लिए आप दो तीन तरीके हैं उसके, तीन चार तरीके होते हैं। पहला तरीका तो आप आरटीआई लगा करके ले सकते हैं, लेकिन आरटीआई का कोई भरोसा नहीं है। दूसरा तरीका आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमारी संस्था के माध्यम से आप संपर्क कर सकते हैं। हम आपको ये सारी जानकारी, मैंने आपको जो भी बताया हुआ है ना, जो मनरेगा के अंदर जो कच्चा काम चल रहा है या पंद्रहवें सोलहवें के अंदर जो पक्का काम है, जैसे नाली, खड़ंजा, हैंडपम्प, रिबोर, स्ट्रीट लाइट, इन सभी के अंदर जो भी काम होते हैं, एक एक रुपए के एक एक वाउचर की जानकारी हम आपको प्रोवाइड कर देंगे यहाँ पे, वो भी दस से बारह घंटे के अंदर मिनिमम चार्ज पे। साथ ही साथ कितने लोगों को आवास मिल चुका है, कितने लोगों को शौचालय मिल चुका है, अभी वृद्धा पेंशन, विकलांग पेंशन कितने लोगों को मिल रहा है, या वोटर लिस्ट आप अगर लेना चाहें तो वोटर लिस्ट भी ले सकते हैं, ठीक है। और ये सारी लिस्ट हम आपको प्रोवाइड कर देंगे आप अपने माध्यम से। तो अगर आप भी इन सब चीज़ को लेना चाहते हैं, इन सब लिस्टों को लेना चाहते हैं, तो आपको स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है इस पर आप संपर्क करिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। और अगर आप पहले सैंपल देखना चाहते हैं मंगा करके चार से पाँच फाइल फ्री में, तो आप उसको भी मंगा करके चेक कर सकते हैं। तत्पश्चात आप पेमेंट करके पूरी फाइल ले सकते हैं। तो ये जो चीज़ है ये स्पेशली उम्मीदवारों के लिए है, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि ग्राम सभा के अंदर क्या काम हुआ है, ये प्रधान कितना काम किए हैं, कितना पैसा इनके कार्यकाल में आया हुआ है, ठीक है। और इसको जानकारी करके आप अच्छे तरीके से लोगों के बीच में जाके प्रचार अपना कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं दूसरी नई वीडियो में दूसरी जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।